हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की इस क्लास में हम आपको pedagogy of science के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बताने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, विज्ञान शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो विज्ञान शब्द जो साइंस शब्द है उसकी उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा से हुई है। विज्ञान शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? पहले पूछा गया किस भाषा से हुई है, अब क्वेश्चन है कि विज्ञान शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो विज्ञान शब्द की उत्पत्ति साइंशिया शब्द से हुई है। किस शब्द से हुई है? साइंशिया शब्द से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइंशिया शब्द का क्या अर्थ होता है? तो साइंशिया का अर्थ है ज्ञान। क्या अर्थ होता है? ज्ञान। साइंशिया शब्द का अर्थ है ज्ञान। पहला क्वेश्चन हमने पढ़ा कि विज्ञान शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा से। विज्ञान शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? साइंशिया शब्द से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था कि साइंशिया शब्द का अर्थ क्या होता है? ज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान शब्द का क्या अर्थ है? तो विज्ञान शब्द का अर्थ है जानना। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक के अथक प्रयासों के द्वारा कृषि के क्षेत्र में हरित क्रांति का उद्भव नहीं हुआ है? तो ऐसे कौन से वैज्ञानिक हैं जिनके अथक प्रयासों, प्रयासों के द्वारा कृषि के क्षेत्र में हरित क्रांति का उद्भव नहीं हुआ है? ऑप्शन क्या है आपके? Doctor V B Paul, doctor Swaminathan, Faraday और बोरलाग। जो डॉक्टर वी बी पॉल थे उन्होंने इस शब्द हरित क्रांति शब्द को दिया था, ठीक है। डॉक्टर स्वामीनाथन जो थे वो हरित क्रांति के, भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता थे। कौन? डॉक्टर स्वामीनाथन। जबकि जो नॉर्मन बोरलॉग थे वो विश्व में हरित क्रांति के जन्मदाता थे। कौन थे? विश्व में हरित क्रांति के जन्मदाता नॉर्मन बोरलॉग थे, ठीक है। डॉक्टर वी वी पॉल ने हरित क्रांति शब्द दिया और डॉक्टर स्वामीनाथन जो थे वो भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता थे। लेकिन जो फैराडे हैं उनका हरित क्रांति के उद्भव से कोई संबंध नहीं है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? फैराडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरदर्शी का आविष्कार किसने किया? दूरदर्शी का आविष्कार गैलीलियो ने किया। किसने किया? गैलीलियो ने दूरदर्शी का आविष्कार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में मानव सभ्यता जितने उच्च शिखर पर पहुंची है उसका श्रेय किसे जाता है? क्वेश्चन पूछा गया है कि वर्तमान में मानव सभ्यता जो है वो जितने उच्च शिखर पर पहुंची है उसका श्रेय किसे जाता है? तो उसका श्रेय विज्ञान को जाता है। किसे जाता है? विज्ञान को जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल का इंजन का आविष्कार किसने किया? रेल के इंजन का आविष्कार जेम्स वॉट ने किया। किसने किया? जेम्स वॉट ने रेल के इंजन का आविष्कार किया। रासायनिक उर्वरकों की निर्भरता को कम करने के लिए किसका विकास किया गया? रासायनिक उर्वरकों की निर्भरता को कम करने के लिए किसका विकास किया गया? जैविक उर्वरकों का। जैविक उर्वरकों का विकास किया गया किसके लिए? रासायनिक उर्वरकों की निर्भरता को कम करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरे की खोज किसने की? तो एक्सरे की खोज डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने की। किसने की? रॉन्टजन ने एक्सरे की खोज की। और रासायनिक उर्वरकों की निर्भरता को कम करने के लिए जैविक उर्वरकों का विकास किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक प्रक्रिया पूर्णता किस पर आधारित है? तो तार्किक चिंतन पर। वैज्ञानिक प्रक्रिया जो है वो पूर्णता तार्किक चिंतन पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोसॉन क्या है? बोसॉन क्या है? फोटॉन। बोसॉन क्या है? एक फोटॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट की खोज किसने की? क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट की खोज किसने की? मैक्स प्लांक ने। मैक्स प्लांक ने क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट की खोज की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खगोल शास्त्र पर शोध करने वाले कौन से वैज्ञानिक थे? एस एन बोस जो है वो खगोल शास्त्र पर शोध करने वाले वैज्ञानिक थे, S N Bose. Next question है, बोस आइंस्टीन स्टैटिक्स के प्रतिपादक कौन थे? बोस आइंस्टीन स्टैटिक्स के प्रतिपादक कौन थे? तो सत्येंद्र नाथ बोस। सत्येंद्र नाथ बोस जो थे वो बोस आइंस्टीन स्टैटिक्स के प्रतिपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान किस प्रकार के निष्कर्षों की खोज में रहता है? तो विज्ञान जो है वो परिमाणवाची जो है उन निष्कर्षों की खोज में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, response in the in tea living नामक पुस्तक के लेखक कौन है? रिस्पॉन्स इन टी लिविंग नामक पुस्तक के लेखक है J C Bose. Response in tea living नामक पुस्तक के लेखक है J C Bose. Next question है, विज्ञान की प्रगति किस पर निर्भर करती है? विज्ञान की प्रगति किस पर निर्भर करती है? अच्छे मापक पर। विज्ञान की जो प्रगति है वो किस पर निर्भर करती है? अच्छे मापक पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक केवल किसकी खोज में रहता है? तो वैज्ञानिक केवल सत्य की खोज में रहता है। वैज्ञानिक जो है वो केवल किसकी खोज में रहता है? सत्य की खोज में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया? जो सीवी रमन थे उनको नोबेल प्राइज कब मिला?
तो कब मिला था? 1930 में उनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी मद्रास में अभियांत्रिकी की किस शाखा में अध्ययन किया था? तो किस शाखा में अध्ययन किया था? एरोनॉटिकल में अध्ययन किया था। किस में अध्ययन किया था? एरोनॉटिकल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों को कम से कम सूचनाएं दी जाती हैं और उन्हें अधिक से अधिक क्या करने के लिए प्रेरित किया जाता है? तो छात्रों को कम से कम सूचनाएं दी जाती हैं और उन्हें क्या करने के लिए प्रेरित किया जाता है? खोज करने के लिए। खोज मतलब होता है अन्वेषण करने के लिए प्रेरित किया जाता है। तो क्या करने के लिए प्रेरित किया जाता है? अन्वेषण या खोज करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से दो उपवर्ग विज्ञान वर्ग में प्रमुख रूप से शामिल किए जाते हैं? तो भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान जो है दो ऐसे वर्ग हैं जो प्रमुख रूप से शामिल किए जाते हैं, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्वीकरण में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है? तो वैश्वीकरण में मुद्रित सामग्री, संदेश प्रणाली और टेलीफोन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। वैश्वीकरण में मुद्रित सामग्री, संदेश प्रणाली और टेलीफोन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान का अर्थ केवल मात्र परखनली तथा कुछ बड़ा या छोटा बनाने के लिए इसको और उसको मिलाना ही नहीं, अपितु वैज्ञानिक विधि के अनुसार हमारे मस्तिष्क को प्रशिक्षण देना ही विज्ञान है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा है कि विज्ञान का अर्थ केवल मात्र परखनली तथा कुछ बड़ा या छोटा बनाने के लिए इसको और उसको मिलाना ही नहीं, अपितु वैज्ञानिक विधि के अनुसार हमारे मस्तिष्क को प्रशिक्षण देना ही विज्ञान है। किसका कथन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी ज्ञान अनुभूतियों की अस्त व्यस्त विभिन्नता को एक तर्कपूर्ण विचार प्रणाली में निर्मित करने के प्रयास को विज्ञान कहते हैं। किसने कहा है? आइंस्टीन ने कहा है। आइंस्टीन ने कहा है कि हमारी ज्ञान अनुभूतियों की अस्त व्यस्त विभिन्नता को एक तर्कपूर्ण विचार प्रणाली में निर्मित करने के प्रयास को विज्ञान कहते हैं। किसने कहा है? आइंस्टीन ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्य शब्द किस शब्द से बना है? तो लक्ष्य शब्द जो है वो लक्ष्य शब्द से बना है। किस शब्द से बना है? लक्षित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्देश्य या लक्ष्य का स्रोत नहीं है। उद्देश्य या लक्ष्य का स्रोत कौन सा नहीं है? मनोविज्ञान जो है वो उद्देश्य या लक्ष्य का स्रोत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण उद्देश्यों को कितने भागों में बांटा गया है? तो शिक्षण उद्देश्यों को दो भागों में बांटा गया है। शिक्षण उद्देश्य जो है उनको कितने भागों में बांटा गया है? उनको दो भागों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राप्य उद्देश्य की प्राप्ति की जिम्मेदारी प्रायः किसकी होती है? जो प्राप्य उद्देश्य होते हैं उनकी प्राप्ति की जिम्मेदारी प्रायः किसकी होती है? शिक्षक की होती है। किसकी होती है? शिक्षक की जिम्मेदारी होती है प्राप्य उद्देश्यों की प्राप्ति की जिम्मेदारी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्देश्य या लक्ष्य का क्षेत्र कैसा होता है?
उसे पूछा जा रहा है कि उद्देश्य या लक्ष्य, उद्देश्य को ही लक्ष्य कहते हैं, ठीक है। तो उद्देश्य या लक्ष्य का क्षेत्र कैसा होता है? तो व्यापक होता है और असीमित होता है और इसका मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है उद्देश्य का। क्यों? क्योंकि इसका जो क्षेत्र होता है वो बहुत ही व्यापक होता है और असीमित होता है, इसलिए इसका मूल्यांकन भी नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, प्राप्य उद्देश्य का क्षेत्र कैसा होता है? तो प्राप्य उद्देश्य जो होते हैं उनका क्षेत्र संकुचित होता है और सीमित होता है। कैसा होता है? संकुचित होता है और सीमित होता है, इसलिए इसका जो मूल्यांकन और मापन है वह किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उद्देश्य शब्द किससे मिलकर बना है? तो उद्देश्य शब्द जो है वो उत प्लस दिश प्लस या से मिलकर बना है। उद्देश्य शब्द किससे मिलकर बना है? उत प्लस दिश प्लस या शब्द से मिलकर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका स्रोत मुख्यतः मनोविज्ञान होता है? प्राप्य उद्देश्य का स्रोत मुख्यतः मनोविज्ञान होता है। तो ऐसा कौन सा उद्देश्य है जो मनोविज्ञान पर आधारित है? प्राप्य उद्देश्य जो होता है वो मनोविज्ञान पर आधारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्देश्य या लक्ष्य की अवधि कितनी होती है? तो उद्देश्य या लक्ष्य जो होते हैं वो व्यापक तथा असीमित होते हैं, इनका मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है। तो इनकी अवधि कैसी होगी? इनकी अवधि होगी दीर्घकालीन होगी। क्यों? क्योंकि ये व्यापक तथा असीमित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका मापन और मूल्यांकन संभव नहीं है? तो उद्देश्य या लक्ष्य का मापन और मूल्यांकन संभव नहीं है। किसका मापन और मूल्यांकन संभव नहीं है? उद्देश्य का मापन और मूल्यांकन संभव नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान शिक्षण के उद्देश्यों को निर्धारित करने के लिए किस बिंदु पर ध्यान नहीं देना चाहिए? तो विज्ञान शिक्षण के उद्देश्यों को निर्धारित करने के लिए व्यवस्था पर ध्यान नहीं देना चाहिए। किस पर ध्यान नहीं देना चाहिए? उसकी व्यवस्था पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप से लिखने की आवश्यकता एवं महत्व है क्योंकि, पहला ऑप्शन है यह परीक्षण के लिए प्रश्नों के चयन में सहायक है। दूसरा ऑप्शन है इनकी सहायता से मूल्यांकन एवं मापन संभव होता है। तीसरा ऑप्शन है श्रव्य दृश्य सामग्री के चयन में सहायक होता है। चौथा है उपयुक्त सभी। तो उद्देश्यों को व्यावहारिक रूप से लिखने की आवश्यकता एवं महत्व है क्योंकि यह परीक्षण के लिए प्रश्नों के लिए चयन में भी सहायक है। इनकी सहायता से मूल्यांकन एवं मापन भी किया जा सकता है। श्रव्य दृश्य सामग्री के चयन में भी सहायता प्रदान करता है। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानात्मक पक्ष का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? तो ज्ञानात्मक पक्ष का वर्गीकरण ब्लूम ने प्रस्तुत किया। किसने प्रस्तुत किया? ब्लूम ने ज्ञानात्मक पक्ष का वर्गीकरण प्रस्तुत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानात्मक पक्ष ब्लूम द्वारा कब प्रस्तुत किया गया? ज्ञानात्मक पक्ष को ब्लूम द्वारा 1956 में प्रस्तुत किया गया। ज्ञानात्मक पक्ष का वर्गीकरण किसने किया? ब्लूम ने किया। और ज्ञानात्मक पक्ष को ब्लूम द्वारा कब प्रस्तुत किया गया? 1956 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भावात्मक पक्ष का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? तो भावात्मक पक्ष का वर्गीकरण कथरवाल ने प्रस्तुत किया। किसने किया? कथरवाल ने। भावात्मक पक्ष का वर्गीकरण कथरवाल ने किया और ज्ञानात्मक पक्ष का वर्गीकरण ब्लूम ने किया। ज्ञानात्मक पक्ष ब्लूम द्वारा 1956 में दिया गया और भावात्मक पक्ष को कथरवाल द्वारा 1964 में दिया गया। कब दिया गया? कथरवाल ने दिया और 1964 में दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भावात्मक पक्ष किससे संबंधित नहीं है? तो पहला है ग्रहण करना, दूसरा है उद्दीपन, तीसरा है विचार करना। तो पहला क्या है? ग्रहण करना, दूसरा है उद्दीपन, तीसरा है विचार करना। तो भावात्मक पक्ष जो होता है वो उद्दीपन से संबंधित नहीं है। किससे संबंधित नहीं है? उद्दीपन से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रियात्मक पक्ष का वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो क्रियात्मक पक्ष का वर्गीकरण सिम्पसन द्वारा प्रस्तुत किया गया। क्रियात्मक पक्ष का वर्गीकरण किसने किया? सिम्पसन ने किया। क्रियात्मक पक्ष को सिम्पसन ने कब दिया? 1969 में दिया। कब किया? सिम्पसन ने 1969 में किया। तो इस तरह से Pedagogy of Science के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस यहाँ पे खत्म हुए। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके आगे के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस कराऊंगी। AGRA University की बीएड की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए WhatsApp नंबर में मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।